स्वागत है लॉन्ग टर्म शेयर्स में, बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं सब्सक्राइब के लिए नहीं कहूँगा क्योंकि आप लोगों का इतना प्यार मिला हुआ है, मेरे काफ़ी अच्छे सब्सक्राइबर्स हैं और मैं कभी पब्लिक भी पब्लिश भी कर दूँगा कि कितने मेरे सब्सक्राइबर्स हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग इतने शिद्दत से आप देखते हैं और आपके जो अच्छे अच्छे लवली कमेंट्स मुझे मिलते रहते हैं वो उससे मुझे इनकरेजमेंट मिलता है। तो आज मेरा मकसद सिर्फ यही था कि मैं आप लोगों के साथ कुछ बातचीत करूं। तो बातचीत में कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं कि बहुत लोगों का सपना होगा कि हम भी मार्केट में अच्छा पैसा कमाएं। आप लोगों के भी गुरु होंगे जिस जिस प्रकार से जो आदर्श होते हैं, जैसे warrenbuffet हैं, यहाँ पे राकेश झुनझुनवाला साहब हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अच्छे पैसे बनाए हैं share market से। लेकिन हमें ये भी जानना है कि उनकी स्ट्रेटजी क्या रही है, उनका पेशेंस क्या रहा है, किस तरीके से उन्होंने पैसे लगाए हैं। बहुत लोगों को मालूम ही मालूम भी रहता है लेकिन उनको याद दिलाना पड़ता है तो उनको रियलाइज़ होता है। तो शायद आज हम उसी विषय पे बात करेंगे और जो मैंने स्टॉक्स बनाए हैं काफ़ी, तो उन पे भी कुछ कहीं ना कहीं पॉइंट मैं दूंगा कि हम ऐसे मंदी के दौर पे जब लगातार मार्केट में गिरावट है तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए। देखिए, अगर हमने सारा पैसा, हमेशा से मैं यही कहता आया हूँ कि आप कभी अपना पूरा पैसा एक स्टॉक या एक सेक्टर में ना लगाएं। तो मुझे ज़रूर आशा है, विश्वास है कि आप लोगों ने वैसा ही किया होगा और आज भी आपके पास कैश होगा। तो ऐसे मंदी में कौन से स्टॉक या कौन से सेक्टर में आपको कुछ और ख़रीदारी करनी चाहिए उस पर भी हम थोड़ी सी डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं बता दूं पहले कि हमें, जैसे कि मेरे पास भी दो अकाउंट है डीमैट अकाउंट, एक है मेरे जिसमें मेरा बैंक है एच डी एफ सी में, दूसरा है मेरा Zerodha में। अच्छा, उसका रीज़न क्या होता है कि बहुत सारे आ, जो डीमैट अकाउंट में क्या कभी कभी हम अपने ब्रोकर सेटिस्फाइड नहीं होते। जैसे मान लीजिए कि मुझे आ, आपका जो बैंक है हो सकता है कि उसके डिलीवरी चार्जेस कुछ ज़्यादा महंगे हों, आप जो कैश में ख़रीदते हैं माल, तो हमें दूसरे में रखना चाहिए। या अगर हम एक में ट्रेड कर रहे हैं तो हम एक में जो है कैश पे लेके रखते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, या लंबे समय के लिए जो हम स्टॉक्स होल्ड करते हैं, तो मेरे विचार से ये अच्छा रहता है। नॉर्मली फ़ीस रहती है इनकी, ज़्यादा नहीं रहती वन टाइम खुलवाने की Zerodha की। तो अगर आप भी चाहें तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे दूंगा और आप बहुत वो हेल्पफुल है और आप फॉलो करते जाएंगे, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो चलिए मैं फिर से आता हूँ। तो जो हमारे ये वीडियोज़ हैं, तो इस मंदी में हम क्या करें। देखिए, बहुत सारे मैंने वीडियोज़ बनाए हैं और मैं हमेशा से ये कहता हूँ कि आप अच्छी कंपनियों में, अच्छा अब लार्ज कैप में आप ज़्यादा इन्वेस्ट मत करिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा मानता हूँ कि उनकी सेल्स ग्रोथ अच्छी है, उनका ई पी एस अच्छा है, उनका रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छी है, लेकिन होता क्या है कि लार्ज कैप कंपनियाँ मालूम है कि उतना ज़्यादा करेक्ट नहीं हुई है जितना small cap, mid cap, micro cap कंपनियाँ। और ऐसा भी नहीं कि माइक्रो कैप या स्मॉल कैप या मिड कैप में अच्छी कंपनियाँ नहीं हैं, बहुत सारी अच्छी कंपनियाँ हैं।
चाहे वो केमिकल सेक्टर की हो, चाहे वो एफ एम सी जी की हो, चाहे वो ऑटो सेक्टर की हो। और इस प्रकार से जैसे कि मैं वन बाई वन अगर मैं फटाफट यहाँ पे एक नज़र हम मारते हैं तो जैसे मैंने बंधन बैंक के बारे में कहा था, बंधन बैंक के बारे में मेरे एक सब्सक्राइबर दोस्त ने मुझसे पूछा था कि बैंक बंधन बैंक के अच्छा फंडामेंटल्स आए हैं, अच्छा रिजल्ट्स आया है, तो ये क्यों टूट रहा है। तो मैं आपको कहना ज़रूर चाहूँगा कि आपने जिस प्रकार से सवाल पूछा है, पूरे बाज़ार में जब गिरावट आती है तो कोई भी कंपनी, कोई भी स्टॉक्स बचता नहीं है, वो भी प्रभावित होता है। तो किस सेक्टर में ज़्यादा गिरावट आती है, तो जैसे बैंक सेक्टर में ज़्यादा गिरावट आती है तो सारी बैंकें प्रभावित होती हैं। तो ऐसा नहीं कि एक ही स्टॉक पे फ़र्क पड़ता है। हाँ, एक स्टॉक पे तब फ़र्क पड़ता है जब मार्केट में गिरावट ना हो और उस स्टॉक में या उस कंपनी में कोई इश्यूज़ आए हों या उनके रिजल्ट्स अच्छे ना हो या मैनेजमेंट को लेके कुछ प्रॉब्लम हुई हो या स्कैम्स वगैरह कुछ हुए हों, तो फिर वो बुरी तरह टूटते हैं। तो बंधन बैंक काफ़ी नीचे के लेवल पे आ चुका है। इस तरह I D F C first bank है, जिस प्रकार से अभी इसके जिसका प्राइस है और जो इनका मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट जिस हिसाब से इस पर मेहनत कर रहा है, तो मुझे लगता है आने वाले समय में तीन साल, पाँच साल, दस साल में हमें अच्छे प्राइस पे अच्छा रिटर्न बना के देने वाला है। ये मैं एक रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, मैं एक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ और आपके साथ एक बातचीत कर रहा हूँ। और इस प्रकार से अगर सकुमा में भी एक कई लोगों ने कहा कि अभी तीस बत्तीस के भाव पे हमने लिया हुआ था और आज चौदह पंद्रह के रेट पे चल रहा है। तो होता क्या है फ्रेंड्स कि जब लार्ज कैप कंपनी अगर पंद्रह बीस परसेंट टूटती है तो जो माइक्रो कैप कंपनीज होती हैं, छोटी प्राइस की, छोटी अमाउंट की कंपनी होती है, उन पे ज़्यादा वो चालीस पचास परसेंट टूट जाती है। तो ऑब्वियस सी बात है कि इस पे प्रभाव भी इसलिए पड़ा हुआ कि एक तो ट्रेड वॉर भी चल रहा है, प्लस मार्केट में लगातार गिरावट, प्लस बजट के बाद जिस प्रकार से फाइनेंस मिनिस्टर की तरफ से जो सरचार्ज लगाए गए हैं एफ I eyes पे, तो वो बाज़ार को नागवार गुजरा और इस वजह से काफ़ी एफ I eyes ने बिकवाली की है और अभी इसमें ख़रीदारी मार्केट में हमारी हो ही नहीं रही। यही सबसे बड़ा कारण है कि लगातार हमारे भारतीय बाज़ार में गिरावट चल रही है इस प्रकार से। तो ये भी कई कारण होते हैं, ये भी एक कारण है उन्हीं में से। आप बजट के बाद देख ही रहे हैं क्या सिचुएशन है। तो इस तरीके से जो अच्छी कंपनी, आप जैसे मैंने R V N L rail Vikas Nigam limited के बारे में बताया, अभी रिसेंटली अप्रैल में इसका I P O listing हुई है इसकी, तो ये भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे चुका था, फिर नीचे के लेवल पे आ चुका है। तो जो लोग इसमें चाहें तो फिर से इसे एंट्री कर सकते हैं और नीचे के लेवल पे जाता है तो फिर से बाइंग की जा सकती है, तो अच्छा शॉर्ट टर्म में भी प्रॉफिट आपको अच्छा मिल सकता है। तो ये भी ध्यान देने वाली बात है। अब जैसे मारुति सुजुकी ऑटो सेक्टर में मैंने ये कहा था कि अभी ऑटो सेक्टर से फ़िलहाल कुछ दिन दूर रहें, क्योंकि जो गवर्नमेंट की तरफ से नॉर्म्स आए हैं उन्होंने कहा है कि हमें भारत में अब सब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चाहिए, फोर व्हीलर हो चाहे टू व्हीलर हो, कार। तो इस वजह से अभी कंपनियां अलर्ट हो गई हैं और उस दिशा में काम करने लगी हैं, लेकिन तुरंत तो अब डिलीवरी दे नहीं पाएंगी। अभी अच्छा ये भी है कि अगर काफ़ी टूट चुका है, दस हज़ार के आसपास पहुंच के अभी पाँच हज़ार समथिंग पे चल रहा है, तो काफ़ी चालीस परसेंट के आसपास इसमें गिरावट है, थोड़ी सी और गिरावट आ सकती है, लेकिन भारतीय बाज़ार में इसका बहुत बड़ा मार्केट है, पचास साठ परसेंट परसेंट होल्ड करती है मारुति सुजुकी। तो ऐसा तो है नहीं कि अपना कारोबार समेटेगी और चली जाएगी, नहीं, ये बनाएगी, थोड़ा समय लग सकता है, तो थोड़ा सा और वेट करें। shok leyland है, अगर आपको लगता है कि और नीचे गिरावट आ गई तो आप ख़रीद लें, वो छोटी प्राइस का है, अच्छी कंपनी है। तो इस तरीके से स्ट्रेटजी बनाएं मंदी में, और इस मंदी के दौर में गिरावट वाली माइक्रो कैप कंपनीज़ और मिड कैप पे ज़्यादा फोकस करें, केमिकल की कंपनीज़ पे ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि वो जल्दी भागती हैं जब मार्केट में आ, अच्छा दौर आता है। तो तो इस तरीके से हमने कई सारे वीडियोस बनाए, चाहे टी सी एस का हो चाहे I T C का हो, I T C में भी काफ़ी गिरावट है, और इस वजह से चाहे बैंक सेक्टर हो, चाहे एफ एम सी जी के हो, चाहे ऑटो के हो, आप अपने जो पोर्टफोलियो में दस बारह स्टॉक ही रखने चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं रखने चाहिए, नहीं तो कन्फ्यूज़न हो जाती है। तो जैसे कि पॉलीकैब हो गया, havells india हो गया, जो भी आपको सस्ता लग रहा हो, जिसका पी रेशियो सस्ता हो, जिसके फंडामेंटल अच्छे हों, उसको आप ख़रीदिए और इस तरीके से आप अपने मकसद में कामयाब होंगे और अच्छा रिटर्न आपको कई सालों में, दो तीन साल पाँच साल में, मुझे ऐसी उम्मीद है कि आ, मिल सकता है। एक्साइड बैटरी, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो रहे हैं तो ज़रूर बैटरियों की कंपनियां भी अच्छा भागेंगी। H D F C asset management भी काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुका है। ए एम सी का सबसे अच्छी बात है कि देखिए, इसको तो ना तो कहीं से कर्जा लेना है, ये मैनेजमेंट कंपनी है, इन्वेस्टर्स पैसे देते हैं कि भाई हमारे पैसे को आप लगाइए share market में या जहाँ जहाँ भी लगाइए और हमें रिटर्न अच्छा दीजिए। तो ये कंपनी पे ना तो कर्जा रहेगा, ना तो इसको कभी फंड की कमी होने वाली है और अच्छा रिजर्व रहता है। और सबसे बड़ी बात है कि एच डी एफ सी इसके जो पेरेंटल कंपनी है, बैंक है, एच डी एफ सी है, तो छत्र छाया है, तो काफ़ी अच्छे फंडामेंटल्स आए थे, इस वजह से काफ़ी अच्छा भागा ये। यस बैंक, यस बैंक जैसे कि काफ़ी गिरा हुआ है, अभी नब्बे के लेवल पे मिल रहा है, लेकिन हमें लगता है कि अब मैनेजमेंट का जो इशू था, जो एन पी ए का इशू था, धीरे धीरे सॉल्व हो रहा है, सॉर्ट आउट हो रही हैं चीज़ें। तो आप ये मत सोचिए कि हमें छः महीने में पूरा चार सौ का रिटर्न मिल जाए। आप सोचिए कि चार साल अभी हम लगा के जितनी क्वांटिटी भर सके, जितने आपकी जो क्षमता है आप उतने स्टॉक्स ले सकें, और आपको तीन साल पाँच साल में हो सकता है कि काफ़ी अच्छा मुनाफा बना के दे दे। काफ़ी टूट चुका है। तो जो अच्छी कंपनियां अगर बिखरी हुई मिल रही हैं ज़मीन पर, तो आप उनको समेट लीजिए, कहने का ये तात्पर्य है। दीपक नाइट्रेट भी काफ़ी टूट चुका है, तो एक माइक्रो कैप कंपनी है। तो दीपक नाइट्रेट ये केमिकल की कंपनी है और इस मुझे बहुत अच्छी लगती है, मुझे लगता है कि इसमें भी ख़रीदारी बनती है। तो जो आपके पोर्टफोलियो में हो उनमें आप जिसमें ज़्यादा गिरावट हो उसको इंक्रीज़ करते जाएं। हाँ, लेकिन अच्छी कंपनियाँ, ये फिर से कहता हूँ, जिनके जिनका मैनेजमेंट अच्छा हो, जिनका रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छी हो, जिनका कैप रिटर्न ऑन कैपिटल अच्छा हो, इस प्रकार से उन कंपनियों को आप चुनें। एस्ट्रल पॉलीकैब, shok leyland, इस तरीके से हम मन्नापुरम फाइनेंस जैसे जो लोग बजाज फाइनेंस में निवेशित हैं, अभी काफ़ी ऊपर के लेवल पे गया था, फिर नीचे भी आया था। तो होता क्या है कि अब बड़ा प्राइस है तो ऑब्वियसली उसको अवॉइड करिए। तो आप छोटा प्राइस का मन्नापुरम ले लें, इसमें भी काफ़ी गिरावट आ चुकी है, लेकिन और नीचे के लेवल पे आने की संभावना है तो और ले आप इस मन्नापुरम फाइनेंस को, अच्छे रिटर्न्स आपको मिलेंगे। फंडामेंटली बहुत अच्छी कंपनी है। टायर सेक्टर में जाना चाहते हैं तो अपोलो टायर्स अगर आपको नहीं पसंद आए तो बालकृष्णा इंडस्ट्री ले लें। इंटरनेशनल बहुत ज़बरदस्त इनकी मार्केट है, तो अभी काफ़ी गिरावट पे भी मिल रहा है। इस तरीके से अभी से भारतीय स्टेट बैंक जब दो सौ सत्तर अस्सी के भाव पे था तब मैंने रिकमेंड किया था कि जो लोग चाहें ले लें, और अब देखिए अभी कितने ऊपर पे है, साढ़े तीन सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो हमें ध्यान, हाँ, लेकिन ये मल्टी बैगर ऐसा मैं नहीं कह रहा कि आपको अभी लेने लायक नहीं है। अगर साढ़े तीन सौ पे आप लेंगे तो मैं नहीं अभी रिकमेंड कर रहा आपको। अगर तीन सौ के नीचे मिलता है तो ज़रूर इसमें आप घुस जाएँ। इस तरीके से बहुत सारे स्टॉक के बारे में मैंने बताया। I T C मुझे बहुत अट्रैक्ट करता है, अभी काफ़ी इसमें भी गिरावट है, इसमें भी ले लिया, लिया जा सकता है। स्कॉट्स है, तो इन सब कंपनियों का जो व्यापार है वो देख के, उनके फंडामेंटल देख के हम लोग जज करके उस पर जो है निर्णायक स्थिति बनाते हैं और उस हिसाब से स्टॉक्स ख़रीदे जा सकते हैं। आरती इंडस्ट्री है, केमिकल की विनाती ऑर्गेनिक्स है, तो काफ़ी हमने बताए हैं। तो फ्रेंड्स बहुत बहुत आपका शुक्रिया कि आपने जो है हमें इतना प्यार दिया, मुझे इतना अवसर दिया वीडियोस बनाने का कि मैं आप लोगों के लिए बना सकूं। और मैं भी यही कहना चाहूँगा कि आप जो लीडर हों अपने सेक्टर में, जो कंपनियां, आप उनको ज़रूर ख़रीदें। चाहे जैसे वी I P industry में काफ़ी गिरावट है, लेकिन आपको पता है कि मार्केट में उसकी बहुत ज़बरदस्त पकड़ है वी I P की। तो आप अगर गिरावट मिल रही है तो आप भागने नहीं, डरे नहीं। जो एग्जिस्टिंग है वो तो बने ही रहें, लेकिन आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं जितनी आपकी हिम्मत है, धीरे धीरे बढ़ाते रहें हर गिरावट पे। चाहे कजारिया सिरामिक हो, कजारिया सिरामिक भी काफ़ी अच्छा फंडामेंटली है, अगर आपको मौका मिलता है गिरावट में उसमें भरने का तो वो भी भरें। ये रिकमेंडेशन नहीं, मैं एक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। तो इस प्रकार से I D F C, Yes Bank, chemical की कंपनियाँ, इस तरीके से आप अपने पोर्टफोलियो के सजाएँ इस समय, मतलब सस्ते मिल रहे हैं तो उठाएँ। हाँ, एस I P करें, हर महीने कुछ ना कुछ लेते रहें गिरावट में, बहुत ज़्यादा लमसम पैसा ना डालें। हमेशा मैं यही कहता हूँ, मैं और क्या कह सकता हूँ, क्योंकि मार्केट में हम आप कोई भी दिग्गज हो, कोई नहीं कह सकता कि किस लेवल पे नीचे जाएगी, किसने ऊपर जाएगी, कौन सा स्टॉक कितना कमा के देगा, कौन सा नहीं देगा। हम सिर्फ कंपनी के फंडामेंटल देख के, उनकी प्रोग्रेस देख के, उनकी नेट सेल्स ग्रोथ देख के, आ, उनके रिजल्ट्स देख के ही, हम मैनेजमेंट देख के ही डिसाइड करते हैं कि हम इस पर भरोसा कर रहे हैं और ये हमें कमा के देगी। डिविडेंड पेइंग स्टॉक हो, अगर आपकी बहुत बड़ी क्वांटिटी हो गई किसी स्टॉक में तो उसका डिविडेंड ही मान लीजिए इंटरिम डिविडेंड देता है साल में दो बार, तीन बार, चार बार, जितने भी दे, तो आपको डिविडेंड जो टैक्स फ्री डिविडेंड मिलेगा, आपको चाहे री इन्वेस्ट कर सकते हैं या अपने पर्सनल एक्सपेंसेस में भी यूज़ कर सकते हैं। कंपनी डिविडेंड के माध्यम से आपको देती रहती है। बोनस जैसे विप्रो है, विप्रो इतना बोनस देती है कि आपकी क्वांटिटी इतनी बढ़ जाती है, फिर डिविडेंड भी अच्छा देती है, तो आपको उससे भी मुनाफा होता है और शेयर प्राइस से तो होता ही है। तो इस अपनी स्टडी भी खुद किया कीजिए, अपने स्टॉक पोर्टफोलियो को समय समय पर पोर्टफोलियो भी बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों चलिए मैं आज यहीं पे वीडियो अपना वाइंड अप करूँगा और thank you for watching this video. और अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। Thank you दोस्तों।